नमस्कार A to Z dishes Usha korjani में आप सबका स्वागत है। हम रोज़ाना खाना तो बनाते ही हैं, पर हम सभी लेडीज़ की प्रॉब्लम यही है, सुबह को उठकर हम यही सोचते हैं कि आज खाने में क्या बनाएँ। तो आज इस वीडियो में मैं एकदम बढ़िया सा, बहुत ही टेस्टी, सिंपल रोज़ के खाने में से एक सिंपल सा आइडिया आपके लिए लेके आई हूँ कि आप ये बढ़िया सा खाना बना सकते हैं, जिसमें मैंने बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ बनाई है, दाल, चावल, रोटी, बढ़िया से ये क्रिस्पी क्रिस्पी आलू टुक और चटनी। ये थाली एकदम बढ़िया है, सिंपल है, आप इसे लंच में ले सकते हैं अगर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो इससे आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा, कुछ अलग भी खा लेंगे और मज़ा भी आएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं उड़द दाल। तो उड़द दाल बनाने के लिए कढ़ाई में आपको कुछ भी नहीं डालना है, बस ये उड़द दाल डाल देनी है। ये काली उड़द दाल है कि एक कप जितनी मैंने डाली है इसके अंदर, और आपको धीमी आंच पर इसे तकरीबन तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनना है। जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएंगे ना, इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और एकदम बढ़िया सी खुशबू आएगी। काली ये जो काली उड़द दाल है ना, हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है और ये इतनी टेस्टी बनेगी ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से भुना है, इसका कलर भी चेंज हो गया है, आप देखिए, और इसमें से ना बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है। तो तीन से चार मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर भूनना है। उसके बाद इसे देखिए इस तरह से मिक्सर जार के अंदर निकाल लेना और इसे ढककर पीस लेना है। अब पीसना कैसे है, हल्का सा दरदरा, ऐसे नहीं कि पूरी दाल दिखे, पर हल्का सा दरदरा पीसिएगा, एकदम पाउडर नहीं बनाना है। मिक्सर को चलाकर फिर बंद कीजिए, फिर चलाइए, ऐसे करके आपको पीसना है। अब यहाँ पर मैंने ओखली ले ली है, इसके अंदर आधी चम्मच जीरा, दस से बारह मैंने साबुत काली मिर्ची और आधी चम्मच जितने साबुत धनिया डाल दिए। इन सभी को हम दरदरा कूट लेंगे। आप चाहे तो मिक्सर में से दरदरा पीस भी सकते हैं, पर कूटने से क्या होता है ना, इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप ऐसे ही करें। अब उसके बाद वही कढ़ाई में हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई, चुटकी भर हींग और जो हमने ये मसाला कूट कर रखा था ना दरदरा, वो डाल देंगे। दो सूखी लाल मिर्च को तोड़कर डाल देंगे और इन सभी को थोड़ा सा भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सरसों के तेल में ये दाल इतनी बढ़िया लगती है ना, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। एक चौथाई चम्मच ना अदरक लहसुन की पेस्ट डाल देंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद ये दरदरी पीसी हुई उड़द दाल आपको डाल देनी है काली वाली, और बस इसे आपको अच्छे से भूनना है इन सभी के अंदर। ये हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, तो ट्राई करना बनता है। अब यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा भून लिया। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया सिर्फ एक चम्मच गेहूं का आटा, जो खाने वाला चम्मच होता है उससे मैंने एक चम्मच गेहूं का आटा डाल दिया है। धीमी आंच पर एक मिनट तक और भून लेंगे ताकि गेहूं का आटा भुन जाए। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डालूंगी पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक गिलास जितना मैंने पानी डाला है।
अच्छे से देखिए मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर मैं एक ग्लास पानी और ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो से तीन ग्लास आपको पानी डालना है और बस अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे से देखिए इस तरह से मिला लेंगे और इसे बीच बीच में चलाते हुए ऐसे खुला ही पकाना है तकरीबन पाँच से छः मिनट तक। तो इसके अंदर लाल मिर्च नहीं डाली जाती है क्योंकि इसके अंदर मैंने साबुत काली मिर्ची पहले से ही काफ़ी ज़्यादा डाल दी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल अच्छे से पक रही है, उबाल भी आ रहा है। तकरीबन आपको इसे पाँच से छः मिनट तक बीच बीच में चलाते हुए पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच से छः मिनट हो गए और ये बढ़िया सी काली उड़द दाल बनकर तैयार है। ये राइस, रोटी, खिचड़ी ऐसे ही पीने में सभी के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगती है। और चलिए अब बनाते हैं बढ़िया सी चटनी। और ये कोई ऐसी वैसी चटनी नहीं, ये राजकोट की बहुत ही ख़ास चटनी है, ये बहुत टेस्टी लगती है। उसके लिए मिक्सर जार ले लेना है, उसके अंदर एक चौथाई कप भुनी हुई मूंगफली आपको डाल देनी है और इसे ढककर पीस लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे पीस लिया है और इसे अब एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। ये बहुत टेस्टी चटनी लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने मूंगफली को पीस कर एक प्लेट में निकाल लिया। अब उसी मिक्सर जार के अंदर हम ढेर सारी हरी मिर्ची डालेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन ना मैंने इसके अंदर छः से सात जितनी हरी मिर्ची डाली है और एकदम फ्रेश ताज़ी स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, चुटकी भर हींग डाल देंगे और इसी के साथ ना एक नींबू का रस, पूरा एक नींबू को मैंने काट लिया और इसे अच्छे से इस तरह से हाथों की मदद से इसका रस निकाल लेंगे और इसे ढककर पीस लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से इसे पीस कर तैयार कर लिया। अब जो हमने ये मूंगफली को पीस के रखा था ना, वो आपको डाल देना है। पर ध्यान रखिएगा मूंगफली आपको भुनी हुई लेनी है। अगर आपके पास कच्ची है तो उसे पहले भून लीजिए, उसके छिलके निकाल लीजिए, उसके बाद इसमें इस्तेमाल कीजिए। मूंगफली का पाउडर डालने के बाद मैंने इसे फिर से पीस लिया और ये चटनी बनकर तैयार है। रा, राजकोट की बहुत ही प्रसिद्ध है। पकौड़े, पराठे सभी के साथ ये बहुत टेस्टी लगती है। चलिए बना लेते हैं अब आलू टुक। ये इतने कुरकुरे और इतने मज़ेदार बनेंगे ना, उसके लिए आपको ले लेने हैं आलू, ज़्यादा बड़े नहीं, इस तरह से मीडियम लीजिएगा या इससे भी छोटे होंगे तो भी चलेगा। तो देखिए पानी से मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है, इसके ऊपर का छिलका आपको निकाल लेना है। इसी तरह से सारे आलू का निकालने के बाद एक आलू के हम बीच में से दो टुकड़े कर लेंगे। यहाँ पर आप देखिए ज़्यादा छोटे आलू नहीं लेने हैं, इस तरह से मीडियम पर इससे बड़े नहीं लीजिएगा, नहीं तो फिर क्या होगा कि आलू टुक में मज़ा नहीं आएगा। देखिए इस तरह से एक आलू के दो टुकड़े कर लीजिए, साफ़ कपड़े से इसे पोंछ लीजिए, बिल्कुल भी आलू में पानी नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू को मैंने बिल्कुल सूखा कर लिया है, एकदम साफ़ कपड़े से आपको अच्छे से इसे पोंछ लेना है। तो यहाँ पर देखिए अब आलू टुक को ना मैं फ्राई करना होता है, तो मैंने यहाँ पर तेल गरम करने रख दिया था और तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। उसके अंदर हम ये सारे आलू के टुकड़े डाल देंगे और इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर अभी ना आपको क्या करना है, ये जो आलू टुक है इसे दो बार फ्राई किया जाता है। पहली बार आपको फ्राई करना है ना तो आंच थोड़ी सी मध्यम यानी कि मीडियम फ्लेम रखनी है। मीडियम फ्लेम इसीलिए ताकि आलू अंदर तक अच्छे से पके। आलू टुक की प्रोसेस थोड़ी सी अलग होती है और ये खाने में काफ़ी बढ़िया लगता है।
तो यहाँ पर देखिए ये सुनहरे हो गए। चलिए अब इसे एक बार चेक कर लेते हैं। ये नाइफ़ या फिर फोक चम्मच की मदद से गिरी, देखिए चम्मच पूरा जा रहा है ना, समझ लीजिए आलू गल गए हैं। तो बस आलू गल जाए, इसलिए मैंने आपको कहा कि आँच मध्यम रखनी है। सारे आलू निकालने के बाद अब आपको क्या करना है, एक आलू को लेना है और इस तरह से हल्का सा दबाना है। आप चाहे तो कोई ग्लास या कटोरी या इस तरह से मैशर का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे दबाने के लिए, यानी कि प्रेस करने के लिए। देखिए ज़्यादा प्रेस करेंगे ना तो क्या होगा, आलू के दो टुकड़े हो जाएँगे। तो ये ना करें गलती, इसे हल्का सा ही आपको प्रेस करना है, हल्के हल्के हाथ से ही दबा लेना है। उसके बाद इसे फिर से गर्म तेल में डाल देना है और इसे अब फिर से फ्राई करना है। तो इसे फिर से फ्राई करने से कि क्या होगा कि कुरकुरे हो जाएँगे और इसका स्वाद डबल हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम कुरकुरे हो गए। तो बस इसे हम प्लेट में हम फिर से निकाल लेंगे। और ये आलू टुक इतने बढ़िया लगते हैं ना, गर्मा गर्म रोटी या फिर इसे ऐसे ही खाए, बच्चों को टिफ़िन में दे, उन्हें इतना पसंद आएगा ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये सारे आलू निकाल लिए हैं। आलू टुक देख सकते हैं सारे आलू टुक निकाल लिए हैं। अभी काफ़ी गर्म है तो गरम गरम में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इसी के साथ थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसे और चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा आमचूर का पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से देखिए मिला लेंगे ताकि दोनों तरफ से अच्छे से मसाले सारे लग जाए। और लीजिए तैयार है ये बढ़िया से मसालेदार आलू टुकी। इतने कुरकुरे और इतने टेस्टी लगते हैं ना, ऐसे भी आप इसे खा सकते हैं या तो फिर आप इसके साथ राइस भी ले सकते हैं। तो चलिए अब बना लेते हैं राइस। ये हम छोटे चावल में से एकदम खिले खिले चावल बनाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ये चावल ले लिए एक कप जितने। अब आपके घर पे जो भी चावल हो, छोटे हो बड़े हो, जो आप इस्तेमाल करते हैं वो आप ले सकते हैं, पर मैं रेगुलर में छोटे चावल ही इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए मैंने यही लिए हैं। इसे हमें तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। अब आप कढ़ाई में बनाते हैं या मेरी तरह पैन में कोई भी बर्तन गैस को ऑन करके रख दीजिए। इसके अंदर मैं डालूंगी दो कप पानी, एक कप चावल में दो कप पानी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी मैंने डाल दिया। अब इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और इसी के साथ आधी छोटी चम्मच घी डाल देंगे। अगर आपको घी पसंद नहीं है तो आप तेल डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है। अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद पानी जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए ना तो चावल डाल देने हैं। चावलों में से पानी निकाल लेना है क्योंकि पानी हमने ऑलरेडी डाल दिया है, तो बस सिर्फ आपको चावल ही डालने हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चावल डाल दिए है। अब ना आपको इसे ढकना नहीं है, इसे खुला ही पकाना है जब तक इसका पानी सूख जाए तब तक। तो इसे खुला ही बीच बीच में चलाते रहे। इसे खुला पकाने में, पानी सूखने में तकरीबन पाँच से छः मिनट लगेंगे। तो बस इसी तरह से पकाएं। आप देख सकते हैं पानी जो है धीरे धीरे सूखना शुरू हो गया है। बस हल्का सा रह जाए ना, देखिए इस तरह से हल्का सा चावलों के बीच में पानी रह जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, एक बार देखिए इस तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद आंच को बिल्कुल धीमी कर लेना है, यानी कि जो गैस की फ्लेम है उसे बिल्कुल लो कर लीजिए और इसे ढककर बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको पाँच मिनट तक पकाना है।
तो यहाँ पर इसे ढक लीजिए और बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएँ। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे पकाएँगे तो चावल नीचे से जल सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें, पाँच मिनट हो जाए तो ढक्कन को हटाकर देख ले और देख सकते हैं एकदम ये बढ़िया से खिले खिले चावल बनकर तैयार है। तो जैसे जैसे बताया वैसे वैसे स्टेप फॉलो कीजिएगा तो एकदम छोटे चावल होंगे ना, वो भी खिले खिले बनेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल बनकर तैयार है। अब हम फिर से इसे ढक देंगे और गैस को बंद कर लेंगे। गैस की फ्लेम को आपको ऑफ़ कर लेना है, यानी कि बंद कर लेना है और पाँच से दस मिनट तक इसे ऐसे ही रख देना है। हर बार आप अगर आप कोई भी पुलाव बनाते हैं, कोई भी चावल बनाते हैं तो ऐसे ज़रूर कीजिएगा तो और खिले खिले बनेंगे। तो चलिए अब बना लेते हैं एकदम बढ़िया सी गेहूँ के आटे की रोटियाँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए एक बाउल ले लिया है, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ गेहूँ का आटा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी की मदद से ना डाल दिया है तीन कटोरी गेहूँ का आटा, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अगर आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे। तो जो गेहूँ के आटे की रोटियाँ होती हैं ना, उसके लिए जो आटा होता है ना ही ज़्यादा सख्त होता है, ना ही ज़्यादा नरम होता है। मीडियम आटा गूंद कर आपको तैयार करना है। तो बस थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालते जाए और आटा गूंद ले। जैसे आटा गूंद कर तैयार हो जाए तो ऊपर से थोड़ा सा तेल या फिर आप घी लगाए, जो आपको पसंद है। इसे फिर से आपको इस तरह से मसल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आटे को मैंने अच्छे से मसल लिया है। अब इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। फिर से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। इसे ज़रूर इस तरह से रेस्ट दीजिएगा ताकि आपकी रोटी और भी सॉफ्ट और और भी फुली फुली बनेगी। अब आपको क्या करना है, पाँच से दस मिनट हो जाए, ढक्कन को हटा लें और इसे एक बार अच्छे से फिर से मसल लें। यहाँ पर अब थोड़ा सा आटा ले लेंगे, दोनों हाथ के बीच में इसे हम मसल लेंगे। अब रोटियाँ आपके ऊपर है, आप कितनी बड़ी बनाते हैं, कितनी छोटी बनाते हैं। मैं हर बार मीडियम साइज़ की बनाती हूँ। इसके ऊपर सूखा गेहूँ का आटा छिड़कना है और इसे बेलना है, थोड़ा सा ही बेलना है। उसके बाद देखिए बीच में इस तरह से थोड़ा सा तेल या फिर घी लगाए, जो आपको पसंद है। इसे फिर से लपेट लेना है, फिर से सूखा आटा इस तरह से लगाना है और अब इसे बेलना है। तो रोटी जो है ना, ज़्यादा मोटी भी नहीं अच्छी लगती है, एकदम पापड़ की तरह पतली भी नहीं। अच्छे से इसे आपको बेलना है। देखिए किनारों से इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ज़्यादा मोटी भी नहीं, ज़्यादा पतली भी नहीं है। गरम तवे पे डाल दें और इसे अच्छे से सेक लें। अगर ज़्यादा मोटी रोटी बनाएंगे तो वो किनारों से कच्ची रह जाएगी, ज़्यादा पतली बनाएंगे तो जैसे आप इसे पलटेंगे तो वो टूट जाएगी। तो ज़्यादा पतली भी नहीं, ज़्यादा मोटी भी नहीं, मीडियम आपको इसे बेल लेना है, अच्छे से सेक लेना है दोनों तरफ से। अब आप रोटी पर घी पसंद करते हैं, तेल पसंद करते हैं, मक्खन पसंद करते हैं, वो आपके ऊपर है। मैंने तेल लगा लिया। तो लीजिए तैयार है बहुत ही सिंपल सी, बहुत ही टेस्टी सी ये थाली। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं क्या बनाऊं आज, तो आप ये बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी थाली है, सभी को घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी। ना ही ज़्यादा तेल का इस्तेमाल किया गया है और सारी चीज़ें बहुत हेल्दी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताइए कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए thank you for watching.